अलो दोस्तों, आज के वीडियो क्लास में एरिया अंडर दी करो का लेक्चर टू पढ़ाने जा रहे हैं, जिसे हम बहुती सुपर साटिक मेठेट से बताएंगे, जो की बहुती कम समय में सालो कर लेंगे आप लोग बिदिन फाइब सेकंड में, ठीक है? इसे आप ध्यान एक परवले है, एक इस्टेट लाइन है, इन दोनों से परिवद्ध एरिया का छेत्पल बताना है, तो देखिए, ट्रिक क्या है इसका, वैसे विस्तार से लगाएंगे, तो कॉफी समय लएगा, इंट्रिगेशन करके, यहां हम ट्रिक से बताएंगे, जिसे एक बिभीन से कम समय में सालब हो जाए, तो यह जो परवणे हैं, इसको लिखते हैं, यह क्या सी सबहस्किस लिखेंगे, वाई स्कॉइर, इसको हम बना लेंगे, जैसे y is equal to कर लेंगे 4 x minus 1 है तो इस यहां से 1 x निकालेंगे उसका region यह है जैसे देखिए इधर में square है square जितने बिचा एक्स में square है जो y में square वो left side में रखेंगे और जो जिनमें power 1 है मनें x है या y है उसको right side रखेंगे और उसी के नीचे straight line से x है तो x की value यहां से निकालेंगे अगर यहां y होता तो y की value निकालकर कुछ इंचे रखते हैं देखिए तो यह greater है वो हटा ते equal लगा देंगे इसको धर लाएंगे तो हो जाएगा y plus 1 divide y 4 is equal to x ऐसा या इसको से कहतेंगे 1 upon 4 y plus 1 upon 4 यह x की value हो गई अब यह जो परवले लिखे हैं y square to x इसमें यह x है और यहां state line से x का मान निकाला हूँ तो इसी के निचे लिखूँगा यह इस परकार से करके value करके x तो x is equal to कितना मानाया है 1 upon 4 y plus 1 upon 4 ऐसा कर देते हैं फिर यह trick है इसमें ध्यान देजेगे पहले इस परकार बना लेंगे square वाले को left side अब बिना power वाले को single power वाले को right side और उसी जो variable रहे वही variable का state line से निकाल करके उसे निचे दखते हैं तो यहां करते क्या है जो यहां पर y का जो coefficient है 1 upon 4 इसका cube करते हैं ठीक है इसका square यह और इसका cube अब दोनों का पस multiple दोनों का multiple करके अब उसमें 9 by 2 से गुड़ा कर देते हैं और यही super trick है क्या किया जो यहां पर है coefficient उसका square जो यहां पर coefficient है यह y का coefficient इसका cube दोनों का multiple करके अब अगल मैं उसमें 9 by 2 से और multiply कर देंगे जो आ जाएगे वही जो है bounded area हो जाएगा तो इसको देखे यहां मैं करना हूँ इसका 2 का square किता हो area is equal to area is equal to 2 का square 4 हो जाएगा आई इसका cube करूँगा तो 1 upon 4 है चार चाग 16 चाग 64 हो जाएगा यह किया इंटू 9 by 2 ठीक है आप 4 से काड़ देंगे 4 एकर्णम 4 यह होगा 4 एकर्णम 4 चार चाग 24 हो जाएगा तो बराबर कितना हो जाएगा 9 upon 16 तो नी 32 यह इसका answer हुआ ठीक है यह ध्यान दीजेगा आप लोग यह 9 upon 13 इसक्वाइर यूनिट कहलेंगे इसक्वाइर यूनिट वर गी काई लिख देंगे ठीक है तो समझ में आगे यह जो इस पकार से रहेंगे परवाला और स्टेट लाइन उसमें इसी ठंक से करेंगे स्क्वाइर वालों Left में और बीना स्कुर्णा वालों सिंगaltet विख लिक रेंगे इसका जो को के कीउश Waltioni करेंगे यहां thern करेंगे तोनों का मल्टिपोल करके नाइन वाइट वाइट यहीं तूटन थोड़ा से याद राखना बस यही दो यहाद रखेंगे तो आप बहुत समय की बच्छत कर लेंगे और बहुत कम समय में कोश्चनों साहर कर लेंगे अब अगला देखें कोश्चन नमबर टू इसका क्या एरिया होगा तो देखें शूटन ये वर्ग में है इस दो पॉर्ट में है ये हमारा परवले बता रहा है ये पॉर्ट पकड़ेंगे तो इस्टेट लाइन पता रहा है इन दोनों को अलालग ले लेंगे इसको तो किता हो जाए हैं याज इसकोल टू ये पर वले हो गया अब इस्ट्ट में हाई है अगर नहीं राइट में होता तो इसकॉयर वाले कि लिटो लेंगी ठीक है तो यहां पर जो x का coefficient 2 है यहां variable x है तो x के नीचे state line से भी x से कहीं मान निकाल कर रखेंगे तो अपने आपर ही निकला हुआ है यह तो लिग देंगे x ठीक है कितना यह y plus 4 यह हो गया अब यहां x का coefficient जो 2 है इसका square करेंगे यहां जो y coefficient 1 है इसका cube करेंगे अफिर चुकि constant term यहां constant term है अगर constant रहेगा तो दोनों का गुणा करके 9 बटे 2 से गुणा और करेंगे इसका area हो जाएगा area is equal to 2 का square कितना है लिग देता हूँ 2 का square into 1 का cube यह इसका square और इसका cube ध्यान देजेगे लिग भी दिया हूँ यह square और इसका cube into 9 by 2 यह इसका 3 के शुटें तो यह हो जाए कितना अब यह दो दूनी 4 अगर यह दो से काड़ देंगे तो कितना दूनी 18 18 square unit ठीक है यह इसकी answer हो जाएगा अब तीसरा question देखिए the area cut off parabola 4y is equal to 3x square and line 2y is equal to 3x plus 2 इसोने बहुत सुपरसार्टिक यह आप कहीं इर्ट्रिक नहीं पाएंगे यह मैं खुद बहुत ही मेहनत से खोज करके बनाये हूँ इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा ऐसे आप मेरे वीडियो को ठीस देखते रहेंगे मैं बहुत हर टॉपिक का इसी प्रकाश सुपरसार्टिक बनाऊंगा जिस बनाता रहूंगा जो कि आपके हर कंपंडिशन में बहुत सहायता करेगा ठीक है देखिए अब ये परवले है ये स्टेट लाइन है यहाँ बेसे करेंगे इसक्वायर वाले मने कहा लिप्ट में करूंगा तो क्या हो जागा इसमें से हो जाएगा याक्स इसक्वायर इस इक्वल टू फोर अपान थ्री वाई ये परवले होगा इस पकार से और स्टेट लाइन से ठंक बार है हो जाएगा तो यह वाई मिल ला है इसी के निचे लिखेंगे इसको मानगो यहीं इसका ट्रीक है तो कितना लिखेंगे y is equal to 3 by 2 x plus 6 ठीक है आप इसका क्या करेंगे इसका square करेंगे इसका square आईशा क्या क्या करेंगे इसका cube करेंगे इसका cube और दोनों का अपस में गुणा करके, दोनों का क्या करेंगे, गुणा करके 9 बटे 2 से गुणा कर देंगे, क्योंकि इसमें constant में बैठा है, constant नहोता, तो एक बटे 6 से ही गुणा कराते हैं, वो अब यह बताएंगे इसके आगे वाले में, तो देखें तो इसका area हो जाएगा, area देखें, इसका square, यह 4, 4, 16, बटे 3, तरकाई 9, इसका cube, अच्छा यह भी त्रीक है, तो यहाँ square हो गया, फिर square का आगे cube वाला होता है, इसे याद रख लिजिए, जैसे में square है, तो इसका square किया, फिर square का आगे cube होगा, तो यह इसका cube हो जाएगा, तो इसका cube हो जाएग दो दूनी, चार दूनी, आठ हो जाएगा, अगुरते 9 by 2, यह धाना कि 9 बट दो से इगुड़ा कराएंगे, जब constant, रेका में, लाइन में constant टर्मन है, तो, तो कर दे, 8 दूनी, 16 से 16 पूरा कड़ गया, 9 यह हो गया, 9 से 9 यह भी कड़ गया, तो बराबर कितना हो, 27, 27 square unit, ठीक है, यह जो है, एंसर हो गया, अब अगला question देखिए, question number 4, find area आप दे रेजन, bounded by x square बराबर y and y is equal to 4 x, देखिए यह परवले है, symmetric about y x 6, अब यह straight line है, जिसमें constant term नहीं है, कि बल, y is equal to 4 x है, ठीक है, तो, ऐसे देखिए, कैसे करेंगे सर, अब इसका देखिए, क्या trick ह है, तो, सबसे पहले देखिए, x square बराबर y लिख दिया, अब यहाँ y है, तो y नीचे y लिखेंगे, तो y is equal to 4 x लिखेंगे, ठीक है, इसमें constant term नहीं है, यहाँ coefficient 1 है, यहाँ पर x coefficient 4 है, यह 4 है coefficient, तो, इसका square, इसका cube, इसका square करेंगे, इसका cube करेंगे, इसमें कितने से multiply क करेंगे, ध्यान दिजेगा, 1 by 6 से student, वहाँ पर जब constant term रहता था state line में, तब तो 9 by 2 से multiply कराते थे, अगर constant term नहीं है, तो 1 by 6 से multiply करेंगे, इसी student आपको थोड़ा से याद रखना है, बाकि सब बीजी है, बहुत ही सरल हो जाए, सब कुछ आपको बन जायागे, तो area is equal to 1 का स्क्वायर, तो 1 ही रहेगा, इन्टू 4 का क्यूब, 4 चाप सोलक चोको 64 हो जाएगा, इन्टू 1 by 6, यह हो जाएगा, ठिक, इसका स्क्वायर और इसका क्यूब, यह धान देगना है, कार दिए 2 से 2 तहीं 6, यह हो जाएगा, कितना, 2 तहीं 6, 2 दूनी 4, इसका मतलब हो गया, 32 बटे 3 स्क्वायर यूनिट, ठिक, यह हो जाएगा, फिर अगला देखिए स्टूजन, कोशन नमबर 5, कोशन नमबर 5 देखिए, फॉइंड एरिया आप दे रीजन बाउंड़ बाउंड़ बाई दी कर्व, यक्स वराबर वाई स्क्वायर और यक्स का माड, यह माड देग ठीक है, इसको देखिए कैसे करेंगे, य में वर्ग है, इसको तो लिप्टे में कर रहेंगे स्क्वायर को, य स्क्वायर इसक्वायर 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 इ तो यह जो एरिया है, इसका एरिया है, यह मूल बिन्ध है, यह X-axis है, यह Y-axis है, अजिस इसे परवले ही नहीं, इधा तो एरिया घिर ही नहीं रहा है, इसे मतलब नहीं के, अगर यह यह के लांग में होता, तब इधर भी आल ही मान जाता है, ठीक है, दो टर्म में जोडना प से हमें भी एक्स निकालना होगा तो यहां कोफिस्टेंट 1 है यहां भी कोफिस्टेंट 1 है तो क्या होगा इसके एरिया एक का इसका स्क्वार इसका क्यूब एक ही रहेगा इन्टू इसमें कॉंस्टेंट टर्म तो है नहीं है तो कित्ते से मल्टिप्लाई करेंगे 1 by 6 है, इतने से 1 by 6 है, कुछ कितना हो जाएगा, 1 by 6 हो जाएगा, ठीक स्टिन, अगर इधर भी वक्र हो, y के along होता परवल है, तो इधर भी वक्र बन जाता, तो एक बड़ च्छा, एक बड़ जोड जाता, तब वहाँ एंसर, एक बड़ तीन हो जाता, यहाँ पर कितना है, एक ही भागीर रहा है, इसलिए, एक बड़ च्छा हो जाएगा, इसक्वार यूनिट, इसक्वार यूनिट, ठीक इस्टुटिन, इस पकासी ये, हमारी पांच कोशन, आज के वीडियो कलास में, बता रहा हूं मैं, ए लेक्चर 2 है, एरिया अंडर इकर्व का, इसी पकासी और भी एरिया अंडर इकर्व के, हम सूपर ट्रिक बताएंगे, आगले वीडियो में पुराँ पता हूंगा थाइंक यू